Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, आज भी मैं यूपी bar council से रिलेटेड एक वीडियो लेके आई हूँ। ये वीडियो गाइस एक्चुअली मैं इसलिए बना रही हूँ क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मुझसे कमेंट सेक्शन पे पूछा है, ये डाउट है उनके मन में कि registration होने के कितने दिन बाद आपने registration के लिए अप्लाई कर दिया है, कितने टाइम बाद आपका registration नंबर आएगा और registration नंबर आने के बाद गाइस कितने टाइम बाद आपको आपका certificate और आईडी card मिलेगा। ये बहुत सारे लोगों का डाउट था। कुछ लोगों ने मुझसे इंस्टाग्राम पे भी पूछा था और कुछ कमेंट सेक्शन पे भी। तो गाइज मैंने यूपी bar council के registration process 2022 का एक वीडियो अभी एक महीने पहले ही डाला था। ये रिसेंट 2022 का वीडियो है गाइज, उसमें ही बहुत सारे लोगों का ये डाउट था। मैंने उस वीडियो में ये चीज बताया है, पर मैं सोची कि क्यों ना इसको एक सेपरेट वीडियो में फिर से अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया जाए। तो गाइस अगर आपने अभी तक वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन पे मैं उसका लिंक प्रोवाइड कर दूँगी गाइस, आप वहाँ से जरूर देख लीजिएगा। अगर आप registration कराने के प्रोसेस में हैं या आप सोच रहे हैं कराने का, तो आप वो वीडियो जरूर देखिएगा, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएँगे कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, कैसे registration कराना है, फीस कितनी है, सारी बातें मैंने उसमें की है। तो आप प्लीज एक बार वो जरूर देखिएगा। एंड गाइस तो मैं डाउट क्लियर करती हूँ आप लोगों का कि देखिए registration process आपने कंप्लीट कराया मान लीजिए अप्रैल में, ठीक है, आपने अप्रैल में भेज दिया अपना सारा डॉक्यूमेंट या खुद जाके दे आए इलाहाबाद, ठीक है, वहाँ दे आए। अब कितना टाइम लगता है ये क्वेश्चन है। तो देखिए टाइम की कोई लिमिट नहीं है, ठीक है, वो आपके ऊपर डिपेंड नहीं करता है, ठीक है, ये उन लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कितने टाइम में ये चीज करके दे। जनरली जो बहुत सारे 90% लोगों का गाइस तीन महीने के अंदर आ जाता है आईडी card और registration certificate, ठीक है, तीन महीने के अंदर आ जाता है, ठीक है। बहुत जिनका लेट होता है गाइस और बहुत ज्यादा लेट होता है, तो आपको क्या करना है उस केस में कि आप खुद जाके वहाँ पे पता करिए। क्यों? क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि आपके एप्लीकेशन फॉर्म में कोई गलती हो जाती है, ठीक है, आपने अपनी ओर से सब कुछ करके दिया पर फिर भी कहीं ना कहीं कोई चूक अगर हो गई है आपसे, इसलिए आपका एप्लीकेशन फॉर्म आगे प्रोसेस नहीं हुआ है और आपका नंबर नहीं आया है। तो ये आपके ऊपर है गाइस कि अगर ऐसा कुछ भी है, आपको लग रहा है कि मेरा दो तीन महीना हो गया है पर अभी तक मेरा नंबर नहीं आया है, तो गाइस आप जाके ऑफिस में पता करिए, आप बैठे मत रहिए, जाके वहाँ पता करिए कि मेरा, मैंने इस टाइम कराया है, वो लोग रिकॉर्ड में चेक करके बताएँगे, अगर कोई गलती होगी तो वो आपको बताएँगे, आप गलती सुधारो और फिर से अपना अप्लाई करोगे, ठीक है? तो आप बैठे मत रहिए। मैक्सिमम बहुत हुआ तो तीन महीने में सबका आ जाता है। पर अगर बहुत लेट हो रहा है तो इसका मतलब कि एप्लीकेशन फॉर्म में गाइस कहीं ना कहीं गलती हो गई है। कोई डॉक्यूमेंट छूट गया है या फ़ोटो में दिक्कत है या जो अटेस्टेशन है आपने वो नहीं कराया है ठीक से। बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें हैं। आपने उस वीडियो में देखा होगा, मैंने आपको बताया कि कितनी सारी चीज़ें हैं जो आपको इकट्ठा करके फॉर्म के साथ अटैच करनी है, ठीक है? तो कहीं ना कहीं गलती हो जाती है, कोई बड़ी बात नहीं है। पर ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपको अगर लग रहा है कि तीन महीने में नहीं आया है, जाइए इलाहाबाद जाके पता करिए ऑफ़िस में, वहाँ पर लोग हैं आपकी हेल्प करने के लिए, आपको बताएँगे कि क्या सीन है, क्या कैसा है, आपने क्या छोड़ दिया या अगर कुछ गलती नहीं भी है तो भी कोई ना कोई आपको ओपिनियन मिलेगा कि हाँ अब आएगा, इतना टाइम और लगेगा। कोई ना कोई चीज़ वो खुद बताएँगे आपसे। आप कहीं ऑनलाइन या कुछ भी ऐसे नहीं पता कर सकते। आपको खुद जाना पड़ेगा, इन पर्सन जाके वहाँ पता करना पड़ेगा गाइस, ठीक है? वरना अगर ऐसे मैं आपको बताऊँ तो अगर आपने अप्रैल में registration कराया है तो जुलाई तक तो आपका आना ही आना है, ठीक है? 2021 में जितने लोगों ने कराया था अभी तक 2021 के सारे registration नंबर आ गए हैं, उनको मिल चुका है certificate और ये सब, ठीक है? जिनको नहीं मिला है वो जाके पता करे। ओके गाइज, तो ये थी बहुत बड़ी आपकी डाउट मैंने क्लियर की है कि आप कहीं ऑनलाइन गाइज नहीं पता कर सकते हो, या ना मैं बता सकती हूँ या कोई और बता सकता है, आपको खुद जाके पता करना पड़ेगा, ठीक है? वरना स्टिपुलेटेड टाइम अगर बोला जाए तो तीन महीने में आ ही जाता है। ओके, आपका registration certificate भी और आपकी आईडी card भी गाइज। तो आई होप गाइज कि मैंने आपका ये डाउट क्लियर कर दिया। अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप प्लीज कमेंट सेक्शन में मुझसे जरूर पूछिएगा गाइज। और यूपी bar council से रिलेटेड कोई भी ऐसा डाउट हो तो प्लीज पिंग कीजिए और पूछिए, मैं आपका पूरा पूरा आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करूँगी गाइज। एंड अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसी ही न्यूज, ऐसी ही अपडेट्स आपके पास आती रहेगी। ओके गाइज, एंड इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो कर सकते हो, मेरा पेज इंस्टाग्राम पे भी है, टेलीग्राम की ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो, उस पर भी अपडेट्स आती रहती हैं। तो गाइज ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए, जल्दी मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। Till then take care and bye bye.